जय जिनेन्द्र बंधुओं, मैं रवि जैन गुरुजी। आज रविवार और त्रिपुष्कर योग। देखिए, त्रिपुष्कर योग में हम कोई भी कार्य करते हैं तो उसका तीन गुना फल मिलने का योग बनता है, तो हम कोई भी नया कार्य आरंभ कर सकते हैं। और अब बात करते हैं आज के राशिफल की। मेष राशि वाले कल तक निर्णय टालें, चिकित्सक के अनुसार भोजन लें। क्या करें, पंद्रह मिनट का मौन दो बार रखें। वृषभ राशि वाले स्वास्थ्य का ध्यान रखना जरूरी, मानसिक तनाव बढ़ सकता है। क्या करें, सभी परिजन खीर का सेवन करें। मिथुन राशि वाले जल्दबाजी बिल्कुल ना करें, व्यापारियों से मधुर व्यवहार करें। क्या करें, ओम ह्रीं श्री चंद्रप्रभु जिनेन्द्राय नमः की दो माला फेरें। कर्क राशि वाले लेन देन नगद में करें, पदोन्नति का अवसर। क्या करें, हल्दी चंदन का टीका माथे पर लगाएं। सिंह राशि वाले आज व्यापार में तरक्की के चांस, लेकिन धैर्य को बनाए रखें। क्या करें, मोरपंख व्यापार के स्थान पर रखें। कन्या राशि वाले आ रही बाधा से बिल्कुल भी विचलित ना हो, लेकिन नए दोस्तों से दूरी बनाकर चलें। क्या करें, श्री भक्तामर जी का उन्नीसवां काव्य उन्नीस बार पढ़ें। तुला राशि वाले विश्वास को टूटने ना दें, पति पत्नी में तनाव ना बढ़ने दें। क्या करें, श्री jain mandir जी या स्थानक में समय व्यतीत करें, दर्शन करें। वृश्चिक राशि वाले शांति से समय व्यतीत करें, लंबी दूरी की यात्रा का योग। क्या करें, चांदी के गिलास में पानी भरकर रखें, उसी से पानी पिएं। धनु राशि वाले वाहन बिल्कुल भी तेज ना चलाएं, समय ठीक है। क्या करें, गौशाला में सेवा करें, दान दें। मकर राशि वाले रुके कार्य बन सकते हैं, परिजनों से तालमेल बैठाएं। क्या करें, कुत्ते को रोटी डालें। कुंभ राशि वाले विरोध किसी का ना करें, सेवकों से तालमेल बैठा कर चलें। क्या करें, सेवकों को यथासंभव भोजन कराएं। मीन राशि वाले ग्राहकों को नज़रअंदाज ना करें, भावुकता में आज निर्णय ना लें। क्या करें, ओम ह्रीं श्री नमो की माला फेरें।
और अब बात करते हैं आज की सलाह की। देखिए, आज की सलाह में बंधुओं ध्यान रखें, यदि आपके घर में परिवार में लगातार धन की हानि हो रही है तो प्रयास करें आप रसोई घर में बैठकर भोजन करें। अगर ऐसा संभव ना हो तो रसोई घर के आसपास बैठकर भोजन करें, क्योंकि अगर आप ऐसा करेंगे तो आप अपने परिवार में लगातार हो रही धन की हानि को रोकने में काफ़ी हद तक सक्षम हो जाएंगे और एक बड़ा परिवर्तन आपको नज़र आएगा। और अब बात करते हैं आज की मेल की। ये मेल हमें भेजी है भगवती प्रसाद जी ने गाजियाबाद से। लिखते हैं, गुरुजी केतु ग्रह की शांति के लिए कौन से तीर्थंकर की पूजा और जाप की जाती है और कितनी माला फेरनी चाहिए? देखिए भगवती प्रसाद जी, मैं आपको बता दूं, केतु ग्रह की शांति के लिए भगवान मल्लीनाथ और भगवान पार्श्वनाथ जी की स्तुति, पूजा, जाप आदि की जाती है तथा सत्रह हजार मंत्रों की एक सौ सत्तर माला संकल्प लेकर हमें फेरनी चाहिए अगर हमें केतु ग्रह की शांति करनी है तो। तो ध्यान रखें, केतु ग्रह की शांति के लिए सत्रह हजार मंत्रों की जाप की जाती है। इसी के साथ बंधुओं, आपकी भी कोई समस्या है तो आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी लगातार फ्लैश हो रही है। आपका दिन शुभ और मंगलमय हो, इसी भावना के साथ आप सभी को जय जिनेंद्र।